हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए जितने भी फर्टिलाइजर्स कंपनी है उन पे आपको एक बड़ी रैली देखने को मिल सकती है अगले एक से दो महीने के अंदर में। इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है तो देखिए, चार घंटा पहले ही ये आ, आप एक आर्टिकल्स देख रहे होंगे कि ये जो रसिया और यूक्रेन को लेके अभी प्रॉब्लम चल रही है और जो सैंक्शंस लगाए गए हैं, इससे पूरे वर्ल्ड पे फर्टिलाइज़र शॉर्टेज हो सकते हैं और इसका पूरा इम्पैक्ट पड़ सकता है फर्टिलाइजर्स सेगमेंट पे। प्राइस तो बढ़ना तय है, fertilizers price are at the record highs, ठीक है, जैसा कोल और ऑयल एंड गैस कंपनीज पे देख रहे हैं ना, वैसा ही आप ये जो रॉ मटेरियल है, ये आप फर्टिलाइजर्स बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल्स आते हैं, वो रॉ मटेरियल्स एक्चुअली में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है रसिया की तरफ से। पोटेशियम हो या फिर और जितने भी कंपोनेंट्स हैं वो रसिया से आते हैं। और ये जो सैंक्शंस लगाए गए हैं इससे आप मान सकते हैं कि ग्लोबल फर्टिलाइजर्स कम आ, में आपको बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। और इसका जो फ़ायदा है ये जितने भी fertilizer company है उनमें देखने को मिलेगा। यूरिया का बहुत अच्छा एक स्टॉक फर्टिलाइज़र सेगमेंट से चंबल फर्टिलाइज़र, आप जी एन एफ सी देख सकते हैं। जी एन एफ सी ऑलरेडी बहुत ज़बरदस्त चल चुका है, इसीलिए मैं आपके सामने क्या रख रहा हूँ, आ, मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो है चंबल फर्टिलाइजर्स। आप जी एन एफ सी के साथ जा सकते हैं, लेकिन जी एन एफ सी का चार्ट आप देखेंगे तो आपको शायद डर लगेगा इस पर बाइंग करने के लिए। तो आप जी एन एफ सी के साथ भी जा सकते हैं, अदरवाइज़ चंबल फर्टिलाइजर्स के साथ में भी जा सकते हैं। तो चंबल फर्टिलाइजर्स में कैसे प्ले करना है ये हम लोग यहाँ पे इस वीडियो पे डिस्कस करेंगे। क्यों इस पे करना है इसके बारे में हमने बता दिया। फर्टिलाइजर्स की कीमत बढ़ने वाली है, ऊपर से आ, जो सेगमेंट है वो जो सैंक्शंस लगाए गए हैं उसका सीधा सीधा इम्पैक्ट इंडियन कंपनी पे पड़ेगा, बिकॉज मार्केट तो चूज करना होगा जो यूरिया का इंपोर्ट करती है, तो जो कंट्रीज़ हैं, ठीक है ना। फोर हंड्रेड सेवनटीन पे ट्रेड कर रहा, मुझे लगता है कि अपना जो इसका रिसेंटली हाई है चार सौ नब्बे रुपये का, वो ये अचीव करता दिख सकता है। तो इसे कैसे हम लोग प्ले करेंगे ये हम लोग देखेंगे। देखिए 50 डे का मूविंग एवरेज है जिसके नीचे ये स्टॉक नहीं जा रहा, तो 50 डे को एज ए सपोर्ट हम लोग मान के 400, 415, जी हाँ 400 और 410 सबसे अच्छा होगा। 400 एंड 410 के आसपास में स्टॉप लॉस मेंटेन करें।
स्टॉक की जो कीमत चल रही है वो इसी के आसपास में फोर हंड्रेड सेवन सेवनटीन पे। तो हम लोग नीचे की तरफ 410 पे स्टॉप लॉस मेंटेन करें और ऊपर की तरफ ये स्टॉक जैसे ही ये स्टॉक 430 के ऊपर पहुंचेगा, इसमें एक ज़बरदस्त फिर से रैली देखने को मिलेगी। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ, ये मैं आपको थोड़ा सा टाइम फ्रेम कम करने के बाद में बताने वाला हूँ। और ये देख लीजिए, ये कुछ इस तरीके का आपको पैटर्न बनता दिखेगा जो कि एन टाइप का लगेगा और ये जब ब्रेकआउट होगा तब आप देखिएगा इस स्टॉक पे एक अच्छी रैली, और रैली आने आने की वजह भी आपको पता है। तो ये एक ऐसा विकल्प है जो आपको आने वाले एक से दो महीने में अच्छी प्रॉफिट निकाल के दे सकता है और कंपनी भी अच्छी है। इनकी सेल्स पिछले तीन क्वार्टर से कंसिस्टेंट इंक्रीज कर रही है और उसी हिसाब से प्रॉफिट भी इंक्रीज कर रही है। 300 करोड़ की, 500 करोड़ की, 400 करोड़ की, तो ओवरऑल 400-500 करोड़ की प्रॉफिट करने वाली कंपनी है, लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। पिछले 10 सालों में 19 परसेंट का रिटर्न है इस स्टॉक का सी ए जी आर, एक साल में पचासी परसेंट का रिटर्न्स है। स्टॉक ने, कंपनी ने अपने जो यहाँ पे बोरोविंग है वो इन्होंने कम किया है, अड़तीस सौ करोड़ के जगह पे छत्तीस सौ करोड़ की इनकी जो उधार है वो इनका कम होता दिखा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो देख लीजिए, एफ I eyes बहुत स्मार्ट होते हैं, देख रहे हैं ना आप, seven percent, eight percent, eleven percent, twelve percent consistent खरीदारी हो रही है, ठीक है ना। मैं तो कहूँगा कि ये कंसिस्टेंट, देखिए जून 2020 से ही पाँच परसेंट की थी, पाँच पर five point three five percent, six point six percent और यहाँ से कंसिस्टेंट एफ I eyes इस पे माल खरीद रहे हैं। हमारे पब्लिक होल्डिंग्स क्या हो रहे हैं, पब्लिक होल्डिंग थोड़ी सी कम हो रही है। डी I eyes की होल्डिंग देखिए, डी I eyes भी इसमें माल ऑलमोस्ट अपना धीमे धीमे करके बेच रही है और प्रमोटर्स एंटिटीज़ ने भी थोड़ा सा माल उठाया था और ये सितंबर 2020 में ही हुआ था। सितंबर 2020 के बाद में थोड़ा सा माल यहाँ पे भी ख़रीदा गया पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट की, तो ये बहुत बड़ा स्टेक नहीं था, but overall share holding patterns बहुत अच्छा है। तो स्टॉक को रेडार पे रखिए अगले तीन से छः महीने के लिए। स्टॉक पे हाईली पॉसिबल है कि 500 के ऊपर ये स्टॉक निकल जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो फर्टिलाइजर सेगमेंट से ये स्टॉक मुझे बहुत पसंद आया। आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल पे, Telegram group पे फाइव नाइन्टी नाइन का मेंबरशिप लेने के बाद में आपको क्या मिलेगा देख लीजिए। लाइव मार्केट में जो स्टॉक पे ब्रेकआउट्स होते हैं वो स्टॉक मैं अपने मेंबर्स के साथ में शेयर करता हूँ। ये कल के लिए आ, हमने एक स्टॉक रखा है जिंदल स्टील पावर लिमिटेड। इसने आप देख पा रहे होंगे डबल बॉटम शेप का एक ब्रेकआउट दिया है और ब्रेकआउट बहुत तगड़ा ब्रेकआउट हुआ है। तो इस स्टॉक को हमने अपने मेंबर्स के साथ में पहले ही कल शाम को ही, कल रात को ही अपडेट कर दिया था। इस तरीके के आर्टिकल्स और स्टॉक देख लीजिए, स्टॉक देखिए क्यूमेंस इंडिया बताया 21 मार्च को, दीपक नाइट्रेट बताया 21 मार्च को, उसी दिन स्टॉक ने टारगेट अचीव कर दिए थे। यूनाइटेड स्पिरिट नौ सौ बीस रुपये तक गया आठ सौ नब्बे रुपये से। और मिंडा कॉरपोरेशन पे कोई मोमेंटम नहीं हुई, मिंडा कॉरपोरेशन हमने एग्जिट करवाया, बट रिलायंस इंडस्ट्री ने मेगा प्रॉफिट दिया बाईस सौ अस्सी से सॉरी तेईस सौ अस्सी से, बाईस सौ अस्सी से चौबीस सौ पचास रुपये, चौबीस सौ साठ रुपये तक की मोमेंटम इस स्टॉक ने दिखाई है। तो ऑलमोस्ट सारे टारगेट्स अचीव किए और बड़ी प्रॉफिट निकाल के दिया। तो देखिए, समझिए, सीखिए, सीखने के लिए वो ग्रुप बनाया गया है और सीखने के बाद में ट्रेड कीजिए, चाहे जो भी स्टॉक मैं आपके सामने रखता हूँ वो मैं अपने बेसिस पे एनालिसिस करके आपके सामने रखता हूँ। बाकी ट्रेडिंग करने से पहले आप खुद की एनालिसिस ज़रूर कीजिएगा, तभी ट्रेडिंग कीजिएगा। This is my disclaimer. मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.